मातरम! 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 जै! हमास से जंग के बीच इसराइल की अलग-अलग शहरों में फसे भारती नागरिकों को निकालने का काम शुरू हो चुका है इसके लिए भारत सरकार ने ओपरेशन अजय लॉंच किया है इस ओपरेशन के तहट 212 भारतियों को लेकर इसराइल के बेंगोरियन हवाई अड़े से पहली फ्लाइट दिल्ली पहुँच चुकी है इसराइली समय के मताबिक भारती नागरिकों से भरी इस फ्लाइट ने रात को 9 बजे बेंगोरियन हवाई अड़े से उडान भरी थी सरकार ने ओपरेशन अजय को उन लोगों की मदद के लिए लॉंच किया है जो इसराइल और हमास की बीच शुरू हुई जंग के बाद इसराइल में फस गए हैं दरसल साथ अक्टूबर को जंग शुरू होने के बाद एर इंडिया ने इसराइल से उडान भरने वाली अपनी सभी उडानों को ततकाल प्रभाव से बंद कर दिया था जिसके कारण ऐसे कई भारती नागरिक इसराइल में फस गए थे जिनहें भारत लोटना था हैं जी सटर में आपा धुरू आपका इसराइल में बॉर्चार में वाली कोई होने तेर इसराइल फ़िए आपकर के था दो कि यू रए हमारा इंडियन गूवर्में आपका यह यह श्रूबर से फो फो तर्शे से ही यह यह थिवार् ऐस हैं बढु टने चाल थे लिए वार सबसे खास बात यह है कि ऑपरेशन अजय के तहट भारत सरकार जिन लोगों को इसराइल से लेकर आ रही है उनमें किसी तरह का कोई किराया नहीं लिया जा रहा है बता दे कि इसराइल में करीब 18,000 भारती मोल के लोग रहते हैं इससे पहले भारती दुतावास ने विशेश उडान के लिए रेजिस्टर्ड भारती नागरिकों की पहली खेप के बारे में इमेIL किया था इसमें ये भी कहा गया था कि अगली उडान के बारे में रेजिस्टर्ट लोगों को फिर से संदेश दिया जाएगा ओपरेशन अजे के बारे में इससे पहले विदेश मंत्री एस जैशंकर ने सोशल मेडिया पर पोस्ट किया था उन्होंने कहा था कि सरकार ओपरेशन अजे लांच कर रही है इसके जरी उन भारती नागरिकों को इसराइल से वापस लाया जाएगा जो लोटना चाहते हैं भारती नागरिकों को लेकर ये फ्लाइट बेंगुरियर इंटरनाशनल एरपोर्ट से आई है बता दें कि ये इसराइल का मुख ये एरपोर्ट है फिलाल अस वीडियो में इतना ही देश वर दुनिया से जोड़ी खबरों के लिए लोकमत हिंदी को जरूर सट्राइब करें